आप जब भी online earning का सोचते हैं या freelancing करना चाहते हैं तो आपके माइंड में यही आता है कि मुझे कोई typing job करनी चाहिए, कोई online writing job करनी चाहिए। और आप में से बहुत सारे लोगों के साथ ऐसा भी हुआ होगा कि उन्होंने online typing job करने के लिए कुछ पेमेंट भी दी होगी। लेकिन आज जिस वेबसाइट के बारे में मैं आपको बताने जा रही हूँ वो आपसे एक रुपया भी नहीं लेती। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। This is Sheeza Rana. क्या हाल चाल है आप सब लोगों के? I hope कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। तो आज मैं आपको बताने जा रही हूँ एक ऐसी online typing job, एक ऐसी online writing job के बारे में जिसके ऊपर सिर्फ एक पेज टाइप करके आप आठ डॉलर कमा सकते हैं। ये बेसिकली एक कंपनी है जो time to time jobs offer करती है और आप उस कंपनी के ज़रिए जुड़ के अर्निंग कर सकते हैं। And it's totally up to you कि आप कितना काम करते हैं। जितना आप काम करेंगे उतना ज़्यादा आप वहाँ से अर्न करेंगे। मतलब एक पेज टाइप करते हैं तो आप आठ साढ़े आठ डॉलर कमाते हैं और अगर आप दो पेज टाइप करते हैं तो आप तकरीबन सत्रह डॉलर कमाते हैं। इसी तरीके से जितने आप पेजेस बढ़ाते जाते हैं उतने ही आपकी अर्निंग होती रहती है। तो मैं आपको ये बता दूं कि ये वेबसाइट आपसे एक रुपया भी नहीं मांग रही, सिर्फ आपसे काम मांग रही है। उसको टाइपर्स की ज़रूरत है, उसको online राइटिंग के लिए लोगों की ज़रूरत है और वो उनको हायर कर रही है। आप उनको काम करके देते हैं तो वो आपको उसकी पेमेंट देती है। उसके बाद ये कि आप यहाँ पर अपनी जो भी डिटेल्स डालते हैं वो फुली सिक्योर होती है। जैसे जैसे मैं आपको काम सिखाती जाऊँगी तो मैं आपको बाकी भी डिटेल्स बता दूँगी। तो चलिए चलते हैं बिना टाइम ज़ाया किए वीडियो की तरफ और मैं आपको बताती हूँ आपने ये काम कैसे करना है। इससे पहले अगर आपने अपने इस channel freelancing with Sheeza Rana को यूट्यूब पे सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए ताकि आने वाली कोई भी वीडियो मिस नहीं हो। और हो सकता है कि आपको कोई online earning का मेथड पसंद आ जाए जो आपके लिए रिज़्क कमाने का ज़रिया बन सके। अच्छा जी, सबसे पहले आपने क्या करना है, आपने आ जाना है गूगल पे और यहाँ पर आपने लिखना है राइटर्स बे। राइटर्स बे के नाम से ये वेबसाइट है, आपने इसको ओपन कर लेना है। यहाँ पर देखिए कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने आ रहा है। अब मैं यहाँ से थोड़ा सा इसको स्क्रॉल डाउन कर रही हूँ तो यहाँ पर देखिए ये हमें बता रहे हैं top five writers profit for the last thirty days. मतलब ये कि पिछले तीस दिन में जिन राइटर्स ने सबसे ज़्यादा प्रॉफिट अर्न किया है ये उनका बता रहे हैं। ये राइटर की आईडी बताई है और साथ में उन्होंने कितने डॉलर्स अर्न किए हैं ये बताए हैं। ये आप देख सकते हैं कितने कितने डॉलर्स बन रहे हैं। मैक्सिमम पैंतीस सौ डॉलर्स और पाँचवें नंबर पर जो आ रहे हैं उन्होंने अट्ठाईस सौ डॉलर कुछ कमाए हैं। अगर पैंतीस सौ डॉलर को हम पाकिस्तानी करेंसी में कन्वर्ट करें तो आपको पता है कितने पैसे बनते हैं। मैं आपको भी करके बताती हूँ। ये देखिए मैंने यहाँ पर डॉलर टू पाकिस्तान लिखा और यहाँ पर देखिए यहाँ पर मैंने वो अमाउंट लिखी पैंतीस पैंतीस सौ डॉलर। तो यहाँ पर देखिए ये नौ लाख और छियासठ हज़ार कुछ बन रहे हैं। तकरीबन दस लाख के करीब ये अमाउंट बन रही है जो एक महीने में नंबर वन राइटर ने अर्न की है। चलिए ये तो बहुत पहले से कर रहे होंगे इस वजह से उनकी इतनी अमाउंट है। लेकिन अभी मैं आपको ये भी बताती हूँ कि अगर आप स्टार्ट करते हैं तो स्टार्टिंग में ही आपको ये कितना पैकेज देते हैं, सब कुछ प्रूफ के साथ बात करूँगी। और उसके बाद यहाँ पर देखिए मैं बेनिफिट्स की बात कर लेती हूँ। ये क्या कह रहे हैं, नो रजिस्ट्रेशन फ़ीस, मतलब ये आपसे कोई पैसा नहीं लेते एक भी।
उसके बाद यहाँ पर ये बता रहे हैं कि इंटरेस्ट, वैरायटी ऑफ इंटरेस्ट है, कि मतलब ये कि आप अपनी मर्ज़ी से कोई सा भी प्रोजेक्ट सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद ये कह रहे हैं दी तीसरे नंबर पे the right to manage the workload on your own, मतलब कि आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक अपने ऊपर वर्कलोड रख सकते हैं। उसके बाद ये कॉम्पिटेटिव सैलरी दे रहे हैं, enough room for personal growth दे रहे हैं कि आपकी ग्रोथ यहाँ से अच्छी होती है। और सबसे अच्छी बात कि ट्वेंटी फोर सेवन आपकी इनकी सपोर्ट टीम अवेलेबल होगी आपके लिए, मतलब कोई भी मसला होता है, कोई भी परेशानी होती है तो उसके लिए ये आपको फैसिलिटेट करेंगे। उसके बाद ये बहुत फुल टाइम और पार्ट टाइम अर्निंग कैपेसिटीज़ दे रहे हैं, फ्लेक्सिबल वर्क दे रहे हैं जिसमें आप प्रोजेक्ट अपनी मर्ज़ी का पसंद कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर कॉन्फिडेंशियली गारंटी है, मतलब ये कि आप अपने जो भी यहाँ पे डिटेल्स डालते हैं वो उसकी कॉन्फिडेंशियली, मतलब कि उसको छुपा के रखा जाएगा, उसकी गारंटी है। मतलब अगर आप लोगों को लगता है ना कि लीक हो जाती है आपकी इन्फॉर्मेशन, तो इसमें ऐसा कोई सीन नहीं है, ये इस चीज़ की गारंटी दे रहे हैं। उसके बाद यूज़र फ्रेंडली इंटरफेस है, इसका मतलब यह है कि आपको ईजीली इस वेबसाइट की समझ आ जाएगी। उसके बाद आप ये देखिए यहाँ पर ये सारी आपको वो बता रहे हैं कौन सी फील्ड्स को आप ज्वाइन कर सकते हैं, ये सब बताया हुआ है। बायोलॉजी है, बिजनेस, केमिस्ट्री, कम्युनिकेशन, जियोग्राफी, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कितनी ज़्यादा कैटेगरीज है, आप अपनी मर्ज़ी से सिलेक्ट कर सकते हैं। अब उसके बाद इन्होंने ये भी बताया है कि यहाँ पर टॉप टेन जॉब्स चौबीस घंटों में जो टॉप टेन जॉब्स हैं वो कौन सी अवेलेबल हैं, वो भी उन्होंने बता दिए हैं आपकी गाइडेंस के लिए कि आप अगर इन सब्जेक्ट्स को चूज़ करते हैं तो वो आपके लिए ज़्यादा बेहतर है। जैसे ये बायोलॉजी है दो सौ चालीस डॉलर है, केमिस्ट्री में दो सौ चालीस डॉलर्स हैं, तीस पेजेस के, लॉ है, लीडरशिप है, म्यूज़िक है, ये सब हैं। आप अपनी मर्ज़ी से ये पढ़ सकते हैं और अगर आपको लगता है कि आप इसमें राइटिंग कर सकते हैं तो आप ये वाले सिलेक्ट कर लेते हैं। अब मैं आपको ये भी बता दूंगी कि आपने ये राइटिंग करनी कैसे है, प्लेजरिज्म फ्री। अगर आपको खुद नहीं लिखना आता तो वो भी मैं आपको बताऊंगी आपने कैसे लिखना है। अच्छा, अब आप ये सोच रहे होंगे कि मैंने आपको सारी डिटेल्स तो बता दी लेकिन पेमेंट की तो कहीं बात ही नहीं आ रही, जो मैंने आपको बोला था कि एट पॉइंट फाइव डॉलर ये आपको एक पेज लिखने के देंगे। तो यहाँ पर देखिए मैं इसी वेबसाइट पर आई हुई हूँ पेमेंट के ऑप्शंस में। यहाँ पर मैंने रेगुलर पे क्लिक करना है और ये पेजेस पर डे पे मैंने डेज़ में एक दिन को लिख दे, मतलब एक सिलेक्ट कर लेना, मतलब कि एक दिन में एक पेज लिखना है। उसके बाद नीचे डेज़ वर्क पर मंथ, एक महीने में कितने दिन काम करना है उसको भी मैं वन पे सिलेक्ट कर लेती हूँ। और यहाँ से देखिए ये लिखा हुआ आ गया एट पॉइंट फाइव डॉलर। उसके बाद अगर यही चीज़ मैं एडवांस में करूँ, मतलब थोड़ा और अच्छे से लिखूँ, तो मुझे ये नाइन पॉइंट थ्री देंगे। प्रो लाइट में ये टेन पॉइंट सेवन डॉलर दे रहे हैं और प्रो में ये थर्टीन पॉइंट फोर डॉलर दे रहे हैं। अब ये इन सारी चीज़ों में डिफरेंस क्या है और उनको कैसे पता चलेगा कि आपने कौन सी वाली राइटिंग सर्विसेज दी हैं, कौन से वाले लेवल में दी हैं, तो ऑब्वियस सी बात है वो पहले आपका इसके लिए एक टेस्ट लेंगे, आपका एक क्विज़ टेस्ट होगा, उसमें पंद्रह क्विज़ होंगे, आपने उनके आंसर करने हैं। अगर आप वो ठीक कर देते हैं तो फिर जो है आपको वो उस लेवल के लिए सिलेक्ट करेंगे। यहाँ तक आपको ये बात अच्छे तरीके से समझ में आ गई होगी। अब जैसे जैसे आप अपने दिन बढ़ाते जाएंगे उसी हिसाब से पैसे बढ़ते जाएंगे। आप महीने में कितने दिन काम करना चाहते हैं वो बढ़ा सकते हैं और एक दिन में कितने पेज टाइप करना चाहते हैं वो बढ़ा सकते हैं।
दोनों को जितना बढ़ाएंगे उतने ज़्यादा आपके पैसे बढ़ते जाएंगे। उसके बाद ये अर्न किए हुए पैसे आपने निकलवाने कहाँ पर है, कौन से अकाउंट में निकलवाने हैं, कैसे निकलवाने हैं, तो यहाँ पर देखिए ये ऑप्शन आ रहा है, ये पायोनियर का ऑप्शन आ रहा है, इसको आपने सिलेक्ट करना है। अब अगर आपको ये नहीं पता कि पायोनियर का अकाउंट कैसे बनता है और यहाँ से ट्रांजैक्शन कैसे होती है, तो इंशाल्लाह एक दो दिन में मैं आपको वो सिखाने जा रही हूँ। अदरवाइज़ आप यूट्यूब पे और बहुत सारी वीडियोस पड़ी हुई हैं, आप उनको भी चेक कर सकते हैं, वहाँ पर आप पायोनियर में अपने पैसे मंगवा सकते हैं। उसके बाद आपने पायोनियर के अकाउंट से पैसे कैसे निकलवाने हैं और अपने जैज़ कैश में कैसे ट्रांसफ़र करने हैं, उसका भी आप एक दफ़ा एक वीडियो देख लीजिए, उससे आपको पता चल जाएगा। दो तीन सेकंड में ये काम हो जाता है सिर्फ क्लिक्स के ऊपर, बहुत आसान है। और पायोनियर क्या है, पायोनियर बेसिकली एक इंटरनेशनल बैंक है कि आप पाकिस्तान में रहकर जब बाहर से डॉलर्स मंगवाना चाहते हैं या आपने कोई और freelancing वेबसाइट से अर्निंग की हुई होती है तो वो आपके पायोनियर के अकाउंट में आती है। फिर आप पायोनियर के अकाउंट से आप अपने बैंक में या फिर आप अपने जैज़ कैश में ईज़िली उसको ट्रांसफ़र कर सकते हैं। और इस जब आप इसके ऊपर अकाउंट बनाते हैं तो कोई इसमें रजिस्ट्रेशन फ़ी या कोई भी इस तरह का सीन नहीं होता, ये इजीली आपका अकाउंट बन जाता है एक से दो दिन में और उसके बाद आप आसानी से यहाँ पर ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। अब मैं आपको ये बताती हूँ कि आपने यहाँ पर अकाउंट कैसे बनाना है, रजिस्ट्रेशन कैसे करनी है। तो यहाँ पर देखिए राइट हैंड साइड पे ऊपर येलो बॉक्स के अंदर आपको रजिस्टर लिखा हुआ नज़र आ रहा है, आपने सिंपली यहाँ पर क्लिक करना है। जैसे ही मैंने रजिस्टर पे क्लिक किया तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस मेरे सामने आया। यहाँ पर आपने अपनी पर्सनल डिटेल्स देनी है, अपना फर्स्ट नेम और लास्ट नेम देना है। जैसे मेरा नाम sheeza rana है तो मेरा फर्स्ट नेम शीज़ा और लास्ट नेम राना होगा। उसके बाद यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ देनी है, पहले आपने डेट लिखना है, उसके बाद मंथ लिखना है और उसके बाद अपना ईयर लिखना है। उसके बाद आपने जेंडर सिलेक्ट करना है, कंट्री पाकिस्तान करना है। उसके बाद आप सिटी सेलेक्ट कर लीजिए, आपका जो भी सिटी बनता है। उसके बाद आपने अपनी ईमेल दे देनी है और अपना मोबाइल नंबर दे देना है। यहाँ पर प्लस नाइन टू उन्होंने खुद ही से लिखा हुआ है क्योंकि कंट्री पाकिस्तान सेलेक्ट हुआ हुआ है। बाकी आपने थ्री और उसके बाद जो भी आपका नंबर बनता है वन टू थ्री फोर आपने वो लिख लेना है। उसके बाद आपने सबमिट पे क्लिक करना है और अगला पेज आपके सामने ओपन होगा। तो मैं ये सब कर लेती हूँ और उसके बाद मैं आपको अगले पेज पे दिखाती हूँ। उसके बाद देखिए ये मैं आ गई अगले पेज पे और यहाँ पर ये मुझसे क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस पूछ रहे हैं। अब यहाँ पर योर नेटिव लैंग्वेज पे मैंने अपनी नेटिव लैंग्वेज सेलेक्ट करनी है, जो भी आपकी नेटिव लैंग्वेज बनती है आपने वो सिलेक्ट करनी है। उसके बाद ये सेकंड बॉक्स में देखिए other languages you can write in, और कौन सी लैंग्वेज है जिसमें आप राइट कर सकते हैं आपने वो लिख लेनी है। जैसे अगर आपने नेटिव में उर्दू सेलेक्ट किया है तो आप अदर लैंग्वेज में आप उर्दू सेलेक्ट कर लीजिए या इंग्लिश सेलेक्ट कर लीजिए, it's totally up to you, ठीक है। उसके बाद आपने क्या करना है, ये थर्ड पे आपको कह रहे हैं your highest valuable academic degree. अब यहाँ पर आपने जिस जो आपके पास डिग्री है, कम से कम आपको मैं एक बात बताना भूल गई, यहाँ पर इनकी मिनिमम भी जो रिक्वायरमेंट है वो है ग्रेजुएशन, ठीक है। तो आपने अगर आपकी ग्रेजुएशन है या मास्टर्स है जो भी है आपने वो लिख लेना है।
और उसके बाद ये कह रहे हैं योर डिग्री मेजर, मतलब ये कि आपके पास जो डिग्री है ग्रेजुएशन की या मास्टर्स की, उसकी स्पेसिफिकेशन क्या है, मतलब आपने किस सब्जेक्ट में वो डिग्री ली हुई है, आपने कंप्यूटर साइंस में किया हुआ है, इंग्लिश में किया हुआ है, किसी लैंग्वेज लिटरेचर में किया है, मैथ्स कम्युनिकेशन में किया है या पॉलिटिकल साइंस में, मतलब जिसमें भी आपने किया है आपने वो लिख लेना है। उसके बाद अगर हम नीचे आ जाएँ तो यहाँ पर ये कह रहे हैं कि please select your three disciplines you are proficient in, मतलब ये कि आपने अपने तीन ऐसे डिसिप्लिन सेलेक्ट करने हैं, तीन ऐसी कैटेगरी सिलेक्ट करनी है जिसमें आपको लगता है कि आपकी प्रोफिशिएंसी है, आप लिख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर वो ऑप्शंस भी देंगे, वो आप अपनी मर्ज़ी से सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर इन्होंने नेचुरल साइंस बोला हुआ है या बिजनेस स्टडीज़ है या सोशल साइंसेज है, मतलब जो सा भी आपको लगता है कि आप इसमें राइटिंग कर सकते हैं, आपने उन सब्जेक्ट्स को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर ये कह रहे हैं अगर आपकी किसी सॉफ्टवेयर में एक्सेस है, अगर आपकी प्रोफिशिएंसी है, आप काम कर सकते हैं किसी और प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में या किसी और इस तरह की स्किल में, तो आपने वो लिखनी है। जैसे आप एडोबी या इलस्ट्रेटर या कोरल, जो भी आपको आता है, कंप्यूटर में आता है या आपको ये ग्राफिक डिज़ाइनिंग में आता है, वो आपने अपनी स्किल्स यहाँ पर लिख देनी है और उसके बाद आपने नेक्स्ट स्टेप कर देना है। मैं ये सब कर लेती हूँ और उसके बाद मैं आपको मिलती हूँ नेक्स्ट पेज पे। तो यहाँ पर देखिए मैं आ गई नेक्स्ट पेज पे और यहाँ पर ये कह रहे हैं एडिशनल इन्फॉर्मेशन। अब एडिशनल इन्फॉर्मेशन में क्या करना है, अबाउट मी में आपने अपने बारे में लिखना है कि आप कैसे टाइपिंग करते हैं, आपका क्या मेथड है, आप कितने टाइम में टाइपिंग करते हैं, मतलब आपकी स्पीड कितनी है, और अगर आपका कोई और एक्सपीरियंस है टाइपिंग का तो आपने वो यहाँ पर लिख देना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर और ये सब चीज़ें कैसे लिखनी है मैंने अपनी एक पिछली वीडियो में भी बताया हुआ है, आप सेम वो लिख दीजिए, लेकिन सेम मत लिखिए लिखिएगा, कुछ थोड़ा सा चेंज करके लिखिएगा ताकि सबका सबका सेम नहीं हो जो भी अप्लाई करेगा। उसके बाद ये मोटिवेशन लेटर को भी इसी तरह से फिल कर लीजिएगा। और उसके बाद अगर आप थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करें तो यहाँ पर देखिए आपके पास ऑप्शन आ रहा है रिकमेंडेशन का, और यहाँ से कुछ एग्रीमेंट के लिए आपने I agree पे क्लिक करना है। उसके बाद आपने सबमिट पे क्लिक कर देना है और जैसे ही आप सबमिट पे क्लिक करते हैं आपकी एप्लीकेशन जो है वो सबमिट हो जाएगी। उसके बाद ये आपको टेस्ट देंगे जिसमें पहले वो आपसे पंद्रह क्विज़ का टेस्ट लेंगे। अगर आप उसको पास करते हैं तो फिर वो आपको बोलेंगे कि आपने अपना ऐसे एक लिख के अपलोड करना है, डिप्लोमा और सीवी जो होगी आपकी वो आपने उनको सेंड करनी है। अब आपने फ्री में टाइपिंग कैसे करनी है, प्लेजरिज्म फ्री राइटिंग कैसे करनी है, उसके लिए आपने क्या करना है, इस चैनल पर आना है freelancing with sheeza rana पे, और यहाँ पर आप प्लेलिस्ट में आ जाइए और प्लेलिस्ट में आने के बाद ये थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन कीजिए और ये जो अर्निंग वेबसाइट्स आ रही है यहाँ पर क्लिक कीजिए और ये पहली ही वेबसाइट आ रही है, चंद क्लिक करके कमाएं पचास हज़ार तक रोज़ाना। ये वाली वीडियो आपने देखनी है। इस वीडियो में मैंने कंप्लीट मेथड बताया हुआ है कि आप फ्री में किस तरीके से राइटिंग कर सकते हैं। वही वाला मेथड जो मैंने आपको बताया हुआ है इसी को इस्तेमाल करते हुए आपने राइटिंग करनी है और ये जॉब को हाथ से जाने नहीं देना। उम्मीद है कि आपको सारी चीज़ें बहुत अच्छे तरीके से समझ आ गई हैं। It's totally up to you कि आप ये काम कैसे करते हैं, आप कितना दिल लगा के करते हैं, कितना इस काम को सीरियस लेके चलते हैं। सब कुछ मैंने आपको प्रूफ के साथ बता दिया है।
आपको ये भी बता दिया है कि ये कंपनी कितने पैसे ऑफ़र कर रही है और ये कि आप पाकिस्तान में रहते हुए कैसे पैसे निकलवा सकते हैं, क्या इसकी रिस्ट्रिक्शंस है, क्या इसका क्राइटेरिया है। इसके अलावा भी अगर आपको कोई परेशानी होती है तो आप मुझसे इंस्टाग्राम या फेसबुक पेज पर पूछ सकते हैं। इंशाल्लाह मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।